Hello traders and welcome to the studio members. BPCL को आज के दिन हमने ट्रेड किया है। मेनली आज हम जो फोकस करेंगे स्टॉक सिलेक्शन का एक मेथड हम आपको बताएंगे जिसमें कि ट्रेंड आइडेंटिफिकेशन भी इनबिल्ट होगा कि हमें पर्टिकुलर जो भी स्टॉक हम सिलेक्ट करेंगे उसमें ट्रेड किस दिशा में करना है नेक्स्ट डे, इसके ऊपर भी हम लोग आज के दिन में डिस्कशन करेंगे। स्टॉक सिलेक्शन के लिए जिस स्कैनर का हमने यूज़ किया उस स्कैनर को भी देंगे। देखिए दो तरीके होते हैं कि हमने आपको बता दिया कि how to select stock, ऐसे ऐसे स्टॉक सेलेक्ट कर लो और ट्रेड करो, और दूसरा होगा कि जो चीज़ हम आपको बता रहे हैं ना उसी तरह से हमने स्टॉक सेलेक्ट भी किया, उसी से हम ट्रेड भी एग्जीक्यूट कर रहे हैं। बीपीसीएल को आज के दिन हमने ट्रेड किया, इसके अंदर करीब 1818 क्वान्टिटी। अब ये 1818 क्वान्टिटी क्यों? क्योंकि मेरे एंट्री के बाद और स्टॉप लॉस के बीच की जो दूरी है थ्री थाउजेंड रुपीज़ का जो अपना पर्सनल रिस्क होता है, परमानेंट फिक्स रिस्क है थ्री थाउजेंड रुपीज़ का, आप उसको डिवाइड करोगे तो एटीन हंड्रेड एटीन क्वान्टिटीज़ लगभग आएंगी, तो उतनी ही क्वान्टिटीज़ अपनी है, एक भी कम या ज़्यादा नहीं है। इस वक्त का जो अपना प्रॉफिट है एट थाउजेंड के अराउंड का चल रहा है और ये ट्रेड काफ़ी स्मूथ ट्रेड रहा है क्योंकि जो स्टॉक सिलेक्शन के मेथड के ऊपर हम लोग आज के दिन डिस्कशन करेंगे ना वो काइंड ऑफ रिट्रेसमेंट होगा कि कोई भी स्टॉक यूं ही अप साइड का मोमेंटम नहीं दिखाएगा, वो डाउन साइड की तरफ भी आएगा और उसी रिट्रेसमेंट को हम लोग आज के दिन में कैच करेंगे। सो स्टार्ट करते हैं वीडियो। आज का दिन है थर्टी फर्स्ट ऑफ दिसंबर। अभी जो ट्रेड आपने देखा था बीपीसीएल का, उसे हमने लास्ट ट्रेडिंग सेशन, मतलब कि जो हमारे ईयर 2023 का लास्ट ट्रेडिंग सेशन था फ्राइडे का, उस दिन हमने एग्जीक्यूट किया था बीपीसीएल को। अगर हम स्टॉक सेलेक्ट करना चाह रहे हैं तो वो कौन-कौन से बेसिक कंपोनेंट्स हैं कि जो उन स्टॉक्स के अंदर होने चाहिए। देखिए एक तो जो सबसे पॉपुलर है हाई बीटा स्टॉक को आप चूज़ कर लो। जिन भी स्टॉक्स की बीटा, बीटा वैल्यू ज़्यादा होगी उनके मूव होने के चांसेस ज़्यादा रहते हैं। हमें वो स्टॉक चाहिए कि जिसने मोमेंटम अच्छे दिखाए हों। इसके लिए बहुत ज़्यादा डीप में नहीं जाना, ना ही टेक्निकल में फंसना, ना ही हम किसी तरह के न्यूमेरिकल्स में आपको फंसाएंगे कि मैथमेटिक्स और ये वो। सिंपल सा देखिए एक स्कैनर यहाँ पर है, इस स्कैनर का लिंक हम डिस्क्रिप्शन में शेयर कर देंगे, आप वहाँ से उसको ओपन कर लेना और ये हमेशा आपके पास रहेगा। S S volume high beta stock. अच्छा, इन स्टॉक्स को निकालने के लिए हमने कुछ कैलकुलेशंस का इसमें यूज़ किया है, कुछ इंडिकेटर्स का यूज़ किया है, जैसे कि E M A, R S I, volume तो अपना रहता ही है, किसी भी तरह के सिलेक्शंस हों चाहे एग्जीक्यूशंस हों, वॉल्यूम्स, एवरेज ट्रू रेंज, इसके अलावा वीकली कैंडल्स का भी कुछ कुछ हम इसके अंदर यूज़ करें अपने स्टॉक्स को निकालने के लिए। ये सारी चीज़ें हैं, हम आपको लिंक जो शेयर करेंगे आप ओपन कर लेना और देख लेना किस तरह की क्या कैलकुलेशंस हैं। आप इस स्कैनर से स्टॉक अपना निकालोगे। अब मान लीजिए हमें नेक्स्ट डे ट्रेड करना है, यानी कि कल मंडे को ट्रेड करना है, तो मंडे को हमारे पास ये एक दो तीन चार पाँच है, बहुत ज़्यादा स्टॉक पहली चीज़ तो इसमें आएंगे नहीं। जो भी स्टॉक आएंगे आप एक बार इसमें बस वॉल्यूम्स पर क्लिक कर लेना, जो सबसे हाई वॉल्यूम वाला स्टॉक होगा ना आप उसको चूज़ करना। उस स्टॉक ने काफ़ी बड़ा मोमेंटम दिखाया होगा लास्ट ट्रेडिंग सेशन में। टाटा मोटर्स को तो आप देख ही रहे हो कि कितना बड़ा मूव इसने दिखाया था। अब ज़रूरी नहीं है कि कोई भी स्टॉक अगर आपके पास आ रहा है ना, कोई भी स्टॉक अगर आपके पास आया तो वो ऐसे ही भागे। उसको अपने सपोर्ट्स ब्रेक करने होते हैं, क्योंकि अगर ऊपर मार्केट को जाना है तो सपोर्ट ब्रेक करके थोड़ा सा नीचे की तरफ आता है, फिर से सपोर्ट लेकर के प्राइस अपना ट्रेंड कंटिन्यू करता है। तो ये जो दूसरा वाला मार्केट ने एक जो सेकंड मोमेंटम यहाँ पर दिखा है ना, ये मोमेंटम हम कोशिश करते हैं कैच करने की। तो ये जो एक पर्टिकुलर स्टॉक सिलेक्शन का स्कैनर है, अपना जो तरीका है, इससे हम लोग रिट्रेसमेंट पकड़ते हैं। बहुत बड़े टारगेट नहीं, लेकिन रिट्रेसमेंट बहुत आसानी से इसमें कैच कर लोगे। हाई वॉल्यूम का स्टॉक उठाना और ट्रेड करो, इसके अंदर मोमेंटम आपको मिल जाएगा, मिल ही जाएगा। एक चीज़ याद रखना, हमेशा शॉर्ट सेलिंग करना, अभी से हम आपको बता दे रहे हैं, हमेशा शॉर्ट सेलिंग करना है। इसके अंदर बाइंग करनी ही नहीं है, सिर्फ शॉर्ट सेलिंग। ये जो स्कैनर है पर्टिकुलर, आप इसमें बाइंग देखना ही मत, बाइंग की तरफ सोचना ही मत। अब जैसे बैक टेस्ट में जाओ, हमने क्या किया था, कौन सा ट्रेड किया था, बीपीसीएल। आप बैक टेस्ट में आ जाओ, यहाँ पर हमने इसको ट्रेड किया है 29 को, मतलब कि 28 को मेरे पास स्टॉक आया होगा, हम 28 को क्लिक कर देंगे, आपको सबसे ऊपर ही बीपीसीएल दिख रहा होगा। हाई बहुत बहुत वॉल्यूम इसके अंदर आई थी। बीपीसीएल को हमने उठाया। अच्छा, बीपीसीएल को किया, आईओसी, मैरिको, गेल, कोल इंडिया को क्यों नहीं? क्योंकि 4 या 5 स्टॉक ही लेते हैं जो ऊपर की तरफ आते हैं। अभी हमने बताया ना कि बहुत ज़्यादा स्टॉक आपके पास आएंगे नहीं, और स्टॉक सिलेक्शन एक होता है हार्ड काम भी माना जाता है कि स्टॉक्स को कैसे लेना। बहुत सारे तरीके हैं स्टॉक्स को सिलेक्ट करने के, बहुत सारे तरीके हैं। आप ये मान के चलिए, अब ये ऐसा हो चुका है कि लोग ऑप्शन ऑप्शन कर रहे हैं, जहाँ पर भी देखो कोई भी इन्फ्लुएंसर है तो वो ऑप्शन को ही दिखा रहा है। आज से बहुत ज़्यादा नहीं, आप 3-4 साल पीछे चले जाओ, कौन आपको ऑप्शन करता हुआ दिखता है, है ना। और सभी लोग रीज़न भी बताते थे कि ऑप्शन नहीं करना है, क्यों नहीं करना, 20 तरह के रीज़न। और अब वही लोग जो कि मना करते थे ऑप्शन ट्रेड करने के लिए, तो ऑप्शन भी ट्रेड करते हुए दिखाई पड़ रहे हैं। तो दुनिया तो चाह रही है आप ऑप्शंस करो, अपना दिमाग लगाओ, थोड़ा सा सोचो, समझो। अभी हमने कहा ना, आप 3 या 4 साल पीछे चले जाओ, आपको कोई ऑप्शन करता बहुत इक्का दुक्का लोग होंगे, या कभी कदार कर लिया तो कर लिया। ऐसा नहीं है कि जिस, जिस स्तर पर आज ये दिखाया जाता है, आज इन्फ्लुएंस किया जाता है, मे भी कहीं ना कहीं ऐसा होता है कि यार स्टॉक सिलेक्शन बहुत टफ होता है। नहीं टफ होता है, आप कोई स्टॉक उठाओ। अब जैसे हमने आपको बताया, अब इसके अंदर क्या टफ है, आपके पास बीपीसीएल, आईओसी, मैरिको, गेल, कोल इंडिया, आप डेली टाइम फ्रेम पर रीडिंग के कितने सारे हमने वीडियोस अपलोड किए हैं, उनको उठाओ डेली टाइम फ्रेम पर देखो कि कैसे हम लोग स्टॉक्स को रीड करते हैं, कैसे उसके अंदर अपनी एंट्रीज लेते हैं, कैसे स्टॉक्स के अंदर स्टॉप लॉस और टारगेट सेट करते हैं। आप इस चीज़ को समझो, कितना काम तो आसान कर दिया ना। आपके पास 5 स्टॉक है, पांचों स्टॉक में आपको मालूम है कि मैं सेल करना तो सेल की अपॉर्चुनिटी फाइंड करो, जो स्टॉक अप साइड में जा रहा है उसको जाने दो। अगर हम ये बोल रहे हैं कि इन पांचों स्टॉक्स के अंदर आपको शॉर्ट सेलिंग देखनी है, या ये जो 6 स्टॉक आपके पास है ना इनमें शॉर्ट सेलिंग देखनी है, तो इसका ये मतलब थोड़ी ना कि स्टॉक बाई नहीं होगा। अरे हो रहा है बाई तो हो जाने दो, अगर हमें उसने बाइंग के कन्फर्मेशन दिए तो फिर हम ट्रेड करेंगे ही नहीं। डेली टाइम फ्रेम पर अपने पॉइंट ऑफ एक्शंस निकालो और उन पॉइंट ऑफ एक्शंस के पास से अपनी एंट्री के कन्फर्मेशंस लेकर के ट्रेड एग्जीक्यूट करो, आपको देखो रिजल्ट मिलेंगे। ये सही तरीका होता है काम करने का। ऑप्शन में एक एक ट्रेड, एक छोटा सा भी अगर आप ट्रेड मारोगे ना, अगर हम कम भी बोलें तो 1500 रुपये का ऑप्शन का आप एक लॉट से भी काम करते हो तो उतना लॉस होना ही है तय। ये, ये पॉसिबिलिटीज है लॉस होने की, प्रॉफिट भी होता है लेकिन वो कितना होता है वो आपको मालूम है। तो अगर एक लॉट के साथ भी आप निफ्टी या बैंक निफ्टी में काम करो तो 1500 रुपये का लॉस कहीं नहीं गया, वो तो तय है। और सीखोगे क्या आप उससे?
कुछ नहीं सीखोगे, कुछ नहीं सीखोगे, केवल डिप्रेशन, लॉस, चिंता, टेंशन, यही सब होता है। पंद्रह सौ रुपये में हम आपको इक्विटी के अंदर एक महीने ट्रेड करा देंगे और वो भी पंद्रह सौ रुपये ख़त्म नहीं होंगे। लाख गुना आप सीखोगे प्राइस एक्शन को, जितना बैंक निफ्टी में नहीं सीख सकते उससे ज़्यादा आप इक्विटी में सीख जाओगे price action, actually price action सीख। तो जो मेथड अभी हमने आपको आज के दिन में बताया ना, बहुत सिंपल है, कुछ नहीं करना। ये जो भी हमें रूल्स रेगुलेशंस अपने लगाने में सब लगा दिए, सारे रूल्स बना दिए, स्कैनर हो गया, सिंपल है, कुछ नहीं करो। यहाँ से स्टॉक अपना निकाल लो, ये कभी बंद नहीं होगी, हमेशा आपके पास रहेगा। इसको सेव करो अपने पास, हम कभी इसको प्राइवेट नहीं करेंगे स्कैनर को, ये हमेशा आपके पास रहेगा। स्टॉक उठाओ, मारो ट्रेड, स्टॉक्स निकाल लो, उसके ऊपर अपना एक डेली टाइम फ्रेम की रीडिंग कर लो, एंट्री कहाँ पर लेनी है डिसाइड कर लो। एक दिन पहले आपके पास स्टॉक आ जाएंगे, अगले दिन आपको करना ही क्या ये आपको समझ में आ जाएगा। रीडिंग करो, अपना डेली टाइम फ्रेम का पॉइंट ऑफ एक्शन निकालो, एंट्री लो, एग्जीक्यूशन करो। इतना सिंपल होता है काम करना। टफ हम ही लोग तो बना देते हैं ना। लोग बैंक निफ्टी में बड़ा बड़ा लॉस करते हैं, मतलब अभी हमने कहा ना पाँच पंद्रह सौ, दो हज़ार, ढाई हज़ार, तीन हज़ार, पाँच हज़ार डेली का लॉस करते हैं। अब यही काम जब इक्विटी में होता है तो सब तो ये बातें निकल के आती हैं कि बहुत सारी आपको पैसा चाहिए, बहुत कैपिटल चाहिए काम करने के लिए। नहीं चाहिए ना कैपिटल, बहुत ज़्यादा कैपिटल नहीं चाहिए काम करने के लिए। पाँच दस हज़ार रुपये भी अगर लेकर के आओगे मार्केट में आप, तो उसी से काम करो। हमारा काम ज़्यादा कैपिटल ला करके प्रॉफिट करना नहीं है, हमारा काम है हमारे पास जितनी कैपिटल है ना, जितनी जितनी है, हम उस कैपिटल से काम करेंगे और अपनी समझ से, अपनी समझ बूझ से, अपने इंटेलिजेंस से काम करके हमें उस छोटी सी कैपिटल को ही बड़ा करना है। अगर आपने पाँच हज़ार को बढ़ा करके सात हज़ार कर सकते हो ना, तो दस हज़ार को बढ़ा करके आप तेरह हज़ार, चौदह हज़ार भी कर लोगे। चौदह हज़ार कर लेने के बाद में पंद्रह सोलह हज़ार भी होता है वो। ऐसे थोड़ा थोड़ा प्रॉफिट आपका बढ़ता जाएगा। लेकिन यहाँ पर जो प्रॉफिट आपका आएगा ना, पंद्रह से जो आप पंद्रह हज़ार से बीस हज़ार अगर इक्विटी में आपने बनाए ना, तो पाँच हज़ार ऐसे होंगे, बहुत कम चांसेस रहेंगे कि फिर आप लॉस करो, क्योंकि बहुत मेहनत का पैसा आएगा। एक ऑप्शंस में क्या है, ये सारी बातें देखिए, छोटा सा वीडियो है लेकिन घूम फिर के बातें फिर वहीं आ जाती है, क्योंकि इतनी सारी मेहनत हम आपको बता रहे हैं कि स्टॉक्स को ऐसे सिलेक्ट करो, ऐसे ट्रेड करो, लेकिन सारी चीज़ें छोड़ करके फिर आप वहाँ पर चले जाओगे, फिर ऑप्शन ऑप्शन करोगे ना, तो सिवाय लॉस के कुछ होना थोड़ी ना है, कोई सारी मेहनत आपकी बेकार। फिक्स्ड रहो, फोकस रहो, करना क्या है और एक सही माध्यम क्या होगा, सही रास्ता क्या होगा काम करने। मार्केट को कुछ नहीं चाहिए, मार्केट को ज़्यादा पैसा चाहिए ही नहीं आपसे। मार्केट में बहुत पैसा है, खाली उसे ट्रेड करने की एक इंटेलिजेंस, एक प्रोफेशनलिज्म आपसे मार्केट डिमांड करती है। बस आपके पास प्रोफेशनलिज्म, एक इंटेलिजेंस छोड़ के बाकी सब कुछ है मार्केट को देने के लिए। मार्केट कभी आपसे ज़्यादा पैसे की डिमांड नहीं करती। पाँच हज़ार है आपके पास, आप पच्चीस हज़ार रुपये आपको मार्केट दे देगी काम करने के लिए। पच्चीस हज़ार रुपये में बहुत से स्टॉक आएंगे, पच्चीस हज़ार रुपये में अच्छा खासा प्रॉफिट बना करके ले जाओगे आराम से। मतलब एक होता है ना कि रिलैक्स, कोई टेंशन नहीं किसी चीज़ का, कोई टाइम डीके नहीं। Thanks and we will meet again.